शांति। आज 13 मई 2023 भारत में शनिवार है। Today is thirteenth May 2023 and it's Saturday in Bharat. आज की मुरली का जादुई रहस्य स्वयं को प्रेरणा देने के लिए magical secrets of today's Murli for motivating the self. आज की पूरी साकार मुरली एक वाक्य के अंदर हम सार रूप में देख सकते हैं और वो वाक्य है कि अनुभव की अथॉरिटी बन, लक्ष्य रूपी सोप के द्वारा आत्मा रूपी मैले कपड़े को साफ कर उड़ता पंछी बनना। तीन बातें हैं, अनुभव की अथॉरिटी, लक्ष्य रूपी सोप और उड़ता पंछी। हर एक बात की गहराई में हम जा सकते हैं, ये तीनों कनेक्टेड है। अनुभव की अथॉरिटी, बहुत बार हमने ये शब्द सुना है। हिंदी में तो इसके ऊपर थ्री लाइनर्स है, तीन पंक्तियाँ जो काफ़ी प्रचलित है। वो कहते हैं कि जे न देखे रवि ते देखे कवि, और जे न देखे कवि ते देखे अनुभवी। माना सूर्य का प्रकाश पूरी दुनिया में फैलता है, लेकिन जहाँ पे सूर्य का प्रकाश भी नहीं फैलता वहाँ कवि मन की कल्पना पहुँच जाती है। कवि वो भी देख लेता है जहाँ सूर्य का प्रकाश नहीं फैलता है। माना कवि अंधेरे को भी देख लेता है, उसकी कल्पना ऊंची उड़ान भरती है, लेकिन कवि से भी आगे अनुभवी को रखा है। माना जो कवि भी नहीं देख पाता है वो अनुभवी देखता है। अंग्रेजी में कहते हैं reading in between the lines. अनुभव सबसे बड़ी अथॉरिटी है। बाबा ने कई बार मुरलियों में कहा है, जैसे जैसे हम इस ज्ञान मार्ग में आगे बढ़ने लगते हैं, हम अनुभवी बनते हैं। कौन सी बातों में अनुभवी बनते हैं? बहुत सारी बातों में अनुभवी बनते हैं। आज विशेष बाबा ने मुरली में जो कहा है कि जो अनुभव की अथॉरिटी है वो माया के भिन्न भिन्न रॉयल रूपों से धोखा नहीं खाएँगे। ऐसे कहते हैं कि जो अनुभवी होता है वो कभी भी धोखा नहीं खाता है, क्योंकि उसको पता है कि सच क्या है और झूठ क्या है, राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। तो अनुभव से आती है कई सारी बातें जो किताबों में नहीं लिखी हुई रहती है। अंग्रेजी के दो शब्द है, knowledge master and wisdom master. बहुत लोगों के पास किताबों का ज्ञान है, लेकिन जीवन का अनुभव नहीं होता है। मुल्ला नसरुद्दीन की एक बहुत फेमस कथा है। मुल्ला नसरुद्दीन जैसे भारत में अकबर बीरबल की कहानियां हैं, वैसे मुल्ला नसरुद्दीन की भी कहानियां हैं। तो मुल्ला का जो बेटा था वो एक बार यूनिवर्सिटी पढ़ने गया और वहाँ से डिग्री लेके आया। अभी उसकी जो माँ थी वो अनपढ़ थी, मुल्ला समझदार था। तो खाने के टेबल पर तीनों बैठे हैं और ये जो बेटा था मुल्ला का वो मास्टर डिग्री लेके आया था लॉजिक में, माना तर्क में। तो खाने के टेबल पर बैठे हैं, दो अमरूद रखे हुए हैं और मुल्ला का बेटा है वो अपनी माँ से कह रहा है कि माँ ये दो अमरूद है, लेकिन मैं तर्क से इसको तीन अमरूद सिद्ध कर सकता हूँ। तो माता जी सचमुच में आश्चर्यचकित हो गए, ये कैसे हो सकता है, ये तो दो अमरूद है। तो वो कहता है मैं अभी सिद्ध करके दिखाता हूँ, और वो एक अमरूद उठाता है और बोलता है ये एक, और दूसरे अमरूद को बोलता है दो। तो एक और दो कितने हुए? तीन। तो इसको लॉजिक कहते हैं, तर्क कहते हैं। तो मुल्ला बैठा रहता है उधर, वो कहता है बेटे को, वाह बेटा तुम तो बहुत पढ़े लिखे हो, अच्छी पढ़ाई पढ़ के आए हो। तो ये तीन अमरूद में से एक अमरूद तुम्हारी माँ खाती, दूसरा मैं खाता हूँ और तीसरा तुम खा लो। तो इसको अनुभव की अथॉरिटी कहते हैं। अनुभवी कभी भी धोखा नहीं खाएगा।
<coughs> किसी भी प्रकार का पेपर उसके सामने आता है तो अनुभवी पहले से ही अलर्ट हो जाता है। हर फ़ील्ड में अनुभवी लोगों को लेते हैं। कई सारे लोग जॉब ढूंढ रहे होते हैं तो उनको जॉब में लेते नहीं है। क्यों? क्योंकि उनके पास अनुभव नहीं होता है। तो अनुभव जिसके पास ज़्यादा होता है उसको ज़्यादा अच्छा पैकेज मिलता है, सैलरी अच्छी मिलती है। हर फ़ील्ड में अनुभवी की ज़रूरत है। तो अनुभव अथॉरिटी लोकल में भी काम करती है, लौकिक में और अलौकिक में भी काम करती है। जैसे जैसे हम बाबा के साथ आगे बढ़ रहे होते हैं, माया के भिन्न भिन्न वार होने लगते हैं। और अगर इन माया के भिन्न भिन्न रॉयल रूपों को नहीं पहचाना तो धोखा खा लेंगे। इसके ऊपर ही आज हम पूरा जा सकते हैं, लेकिन शॉर्ट में देखेंगे। माया कैसे कैसे वार करती है। बाबा ने कहा, एक होता है माया का मोटा रूप, जो भक्ति मार्ग में भी कहते हैं ज्ञान ज्ञानी आत्माओं के पास विकारों के रूप में आती है। विकारों का रूप काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। तो इस रूप में तो सभी जानते हैं, लेकिन इसका सूक्ष्म रूप भी होता है जिसको रॉयल रूप कहा गया है। तो काम विकार का सूक्ष्म रूप है कामनाएँ, बाबा ने कहा है ना। और बाबा के बच्चे रॉयल भाषा इस्तेमाल करते हैं। बाबा ने कहा कई बच्चे बाप के साथ चालाकी करते हैं और कहते हैं बाबा मेरी कोई इच्छा नहीं है, लेकिन अगर मिल जाए तो अच्छा है। तो ये कामनाएँ भी काम का ही रूप है, इसलिए कहा काम जीत माना कामनाओं को जीतना, जिसको बाबा ने कहा इच्छा मात्रम अविद्या की अवस्था। ये सर्वोच्च अवस्था है। इष्ट देव इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति में होते हैं। बाबा ने बहुत मुरलियों में कहा अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजानों में। तो काम जीत, तो काम का सूक्ष्म स्वरूप है कामनाएँ, हद की कामनाएँ, है ना। और रिलेशनशिप में, संबंधों में अपेक्षा है। माँ बाप की बच्चों से अपेक्षा होती है, बच्चों की माँ बाप से, पति की पत्नी से, पत्नी की पति से, एक दूसरे से अपेक्षाएँ रखते हैं। और ये अपेक्षाएँ कभी पूर्ण नहीं होती है, इच्छाएँ भी कभी पूर्ण नहीं होती है, भटकाती है मनुष्य को। अगर मन को शांत करना है तो अनावश्यक इच्छाओं को कम कर दो। इसलिए हम बहुत समय से देख रहे हैं मुरली रहस्य में, जिसकी जितनी ज़रूरतें कम है वो ज़्यादा सुखी है। अंग्रेजी में कहते हैं rich person is not the one who has more, but rich person is the one who needs less. अमीर व्यक्ति वो नहीं होता है जिसके पास बहुत कुछ है, अमीर उसे कहते हैं जिसे बहुत कम चीज़ों की ज़रूरत होती है, क्योंकि जितनी ज़्यादा चीज़ें उतना आप ज़्यादा दुखी होने के चांसेस है। चांसेस है कह रहा हूँ क्योंकि कई लोग इसके साथ भी सुखी रह सकते हैं। तो काम विकार को देखा, क्रोध, क्रोध का बड़ा रूप तो सभी जानते हैं, जोर से बात करना, हिंसा करना, लेकिन क्रोध का बाबा ने कहा सूक्ष्म रूप भी है, जैसे आंखें बड़ी करके देखना या फिर <clears throat> रोब जड़ाना, रोब रोब दूसरों के ऊपर रोब झाड़ना, ये भी क्रोध का ही रूप है। ईर्ष्या भी क्रोध का ही रूप है। ईर्ष्या माना जलना। ईर्ष्या ये मानसिक आजारी का बीमारी का लक्षण भी हो सकता है। तो क्रोध एक मानसिक बीमारी का लक्षण भी हो सकता है। कई भाई बहनों को ये पता नहीं होता है, वो कहते हैं ये केवल गुस्सा करता है। नहीं, हो सकता है उसको अंडरलाइंग मानसिक बीमारी हो, क्योंकि साइकोसिस नाम की मानसिक बीमारी में पेशेंट वायलेंट हो जाता है। तो क्रोध का भी सूक्ष्म रूप है ईर्ष्या लेना, बदला करना, है ना, बदला लेना या जलना दूसरे की प्रगति के ऊपर, ये सब क्रोध के रूप है। टॉन्ट करना, क्रिटिसाइज करना, टीका करना, ये क्रोध के ही रूप है। तो ये भी रॉयल माया है। लोभ का <laughs> रूप बाबा ने कहा आवश्यकता। बाबा ने मुरली में कहा आवश्यकता की भी हद होती है, कितनी चीजें आवश्यक होती है, हमने इसको भी विस्तार में देखा है। चप्पल, कितने चप्पल चाहिए आपको? बाथरूम चप्पल अलग, रूम के चप्पल अलग, बेडरूम के अलग, फिर पार्टी के शूज़ अलग, स्पोर्ट्स के शूज़ अलग। कितने चप्पल जूते आप अपने लिए रख रहे हो? मेरा इंटरव्यू लेने वाली <clears throat> बहन मिताली बहन, उन्होंने बताया कि फॉरेन में जब वो थी, विदेश में, तो वहाँ एक बहन के पास 27 पेयर थे, 27 पेयर्स। अभी 27 पेयर का क्या करना है, अचार डालेंगे? इतना चीज़ों की क्या ज़रूरत है? कई लोगों को होती है ऐसी चीज़ें। जितनी ज़्यादा चीज़ें होगी उतना उनका मेंटेनेंस कॉस्ट होता है, आपकी बुद्धि उसमें जाएगी। इसलिए सन्यासियों को बहुत कम चीज़ों के साथ जीना सिखाया जाता है।
ताकि उसमें बुद्धि नहीं जाए। तो आवश्यकता की हद होती है। तो देखना है रॉयल रूप में तो नहीं है आवश्यकता, लोभ का रूप ले लेती है। फिर मोह, मोह का सूक्ष्म रूप है मेरापन, और हमने इसके विस्तार में गए हैं हम कि सूक्ष्म में मेरापन क्या है, तो मेरी बुद्धि है ना, मेरी बुद्धि, मेरे जैसी सेवा कोई कर नहीं सकता, मेरा संस्कार, मेरा नेचर, ये सूक्ष्म का मेरापन है। तो ये माया के रूपों को पहचानना है। और अहंकार का सूक्ष्म रूप, अहंकार भी बहुत सटल होता है, सूक्ष्म होता है, लेकिन अहंकार का एक ही टेस्ट हमने देखा, if it hurts it's ego. जो अहंकारी व्यक्ति होते हैं वो हमेशा नाराज होंगे, हर्ट फीलिंग में जाएंगे। कुछ लोग तो मैंने ऐसे देखा है, बोलो तो भी हर्ट, नहीं बोलो तो भी हर्ट, कुछ भी करो उनको हर्ट की फीलिंग आती है, दुख की फीलिंग आती है। तो अहंकार, तो ये सब माया के सूक्ष्म रूप है। अनुभवी इनसे धोखा नहीं खाते। और अगर गहराई में जाए तो बाबा ने कहा किसी भी देहधारी को अपना सहारा मत बनाओ। तो किसी के साथ दोस्ती कर लेते हैं, जिसको बाबा ने कहा फैमिलियरिटी का नशा, बाबा ने इसको हल्का काम का नशा कहा हुआ है। फैमिलियरिटी का भी नशा होता है, इसकी भी बीमारी है बाबा ने कहा, क्योंकि जब परिस्थिति आएगी तो फिर वो देहधारी याद आएगा, बाबा याद नहीं आएगा। तो ये है सूक्ष्म माया, हर एक को पता है उसके अंदर कौन सी कमजोरी है। बाबा ने बहुत बार कहा है, अंश से वंश बनने में टाइम नहीं लगता है, इसलिए गलत फहमी में मत रहे। माया के भिन्न भिन्न रॉयल रूपों को पहचानो कि कहीं मेरे ऊपर माया का वार तो नहीं हो रहा है। माया व्यर्थ संकल्प के रूप में बुद्धि के ऊपर वार करती है, व्यर्थ संकल्प जिसका कोई अर्थ नहीं है। तो ये सब माया के रॉयल रूप को पहचानना है और अपने अंदर कमी कमजोरी है तो उसको दूर करना है, पर इसके लिए अनुभव की अथॉरिटी चाहिए। और ये अनुभव के साथ ही आता है कि मेरे ऊपर माया का वार हो रहा है, नहीं तो माया ऐसा वार करती है कि पता ही नहीं चलता कि माया का वार हो रहा है करके। तो अनुभव इन सब बातों में धोखा नहीं खाएंगे, क्योंकि अनुभव से वो सीखते हैं कि ये सब waste of time, money and energy है, मुझे उपराम रहना है। दूसरी कहानी जो आज की मुरली में आई है, वो शास्त्रों की बहुत फ़ेमस कहानी है। एक संत अपने शिष्य को प्रवचन देने के लिए आने वाले थे। सभी शिष्य बेसब्री से राह देख रहे हैं और आखिर में संत महाराज आ जाते हैं, जंगल में बैठे हैं, वो अपनी संदली पर बैठते हैं और सभी राह देख रहे होते हैं कि अब संत हमारे लिए क्या महावाक्य सुनाएँगे। और उतने ही देर में एक पंछी अपने पंख फड़फड़ाते हुए वहाँ पर आता है। सभी उस पंछी को देखते हैं, वो पंछी के पैर में एक फल का टुकड़ा होता है। पंछी डाली के ऊपर बैठता है, वो फल का टुकड़ा खाता है और फिर अपने पंख फड़फड़ाकर उड़ के चला जाता है। संत उस पंछी की तरफ़ देखकर बोलते हैं, आज का प्रवचन समाप्त हुआ। अभी बहुत सारे शिष्यों को समझ में ही नहीं आता है। एक शिष्य उसमें रहता है, वो हंसने लगता है ज़ोर ज़ोर से। तब ये संत वहाँ से उठते हैं अपने संदली से, आसन से, और वो जो हंसने वाला शिष्य है उसको अपने हाथ का गुलाब पुष्प दे देते हैं और कहते हैं कि इसको समझ में आ गया। अभी देखा जाए तो संत ने कुछ बोला ही नहीं रहता है, लेकिन वो जो शिष्य था वो समझ गया संत क्या कहना चाहता है। ये आज का वरदान है। बाबा ने बहुत बार मुरलियों में कहा है कि बच्चे डाली वाले पंछी मत बनो, उड़ता पंछी बनो। हम सब पंछी हैं। इस ड्रामा में अपना अनादि अविनाशी रोल प्ले करने के लिए आए और हमने डाली को पकड़ा। कर्म का फल हम चख रहे हैं डाली के ऊपर बैठ के, लेकिन कर्म का फल चुक्तू करने के बाद हम मन और बुद्धि रूपी पंखों को फड़फड़ाते हैं और वापस अपने घर चले जाते हैं। तो चेक करना चाहिए कि हम कौन से पंछी है। आत्मा माना पंछी, लेकिन कौन सा पंछी है? तो दो प्रकार के पंछी है, एक डाली वाले और एक उड़ने वाले। पंछी माना उड़ो और उड़ाओ। बाबा ने बहुत बार मुरलियों में कहा है कि आगे चलकर न चढ़ती कला न भागती कला, कोई भी कला काम नहीं करेगी, एक ही कला आपको मदद करेगी और वो है उड़ती कला, जिसको बाबा कहते उड़ती कला तेरे बाने सबका भला।
केवल उड़ता पंछी की स्टेज ही आपको समस्याओं से मुक्त कर सकती है, क्योंकि आगे चलकर जैसे हमारा योग ठीक नहीं होगा तो उनके सामने पहाड़ जैसी समस्या आएंगी और पहाड़ तोड़ने में नहीं लग जाना है हमको। बाबा ने कहा पहाड़ तोड़ने में बहुत एनर्जी लगेगी, इसलिए पहाड़ को उड़कर क्रॉस कर देना है। उड़ता पंछी, अभी उड़ता पंछी कौन बन सकता है? तो बाबा ने आज उसका सॉल्यूशन दिया है। किसी भी प्रकार की हद की दीवार को पार करने की निशानी है, पार किया उपराम बना। उपराम माना उड़ती कला। इसके ऊपर भी शास्त्रों में कहानियां हैं। इसी पंछी की कहानी की एक बाज टहनी पर बैठा है, वो उड़ने को ही तैयार नहीं है। तो राजा अपने राज्य में ऐलान करता है कि जो भी उस बाज को उड़ाएगा उसको इनाम दिया जाएगा। सभी लोग आते हैं, बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन बाज को उड़ा नहीं पाते। आखिर में एक अनुभवी व्यक्ति आता है और उसके हाथ में कुल्हाड़ होती है। वो जाता है और उस टहनी को ही काट देता है जिसके ऊपर बांस बैठा हुआ रहता है। अभी जैसे ही वो टहनी कट जाती है तो बांस का सहारा खत्म हो जाता है, उसके पास कोई दूसरा चारा नहीं रहता है इसके बगैर के उड़े, और वो बाज फिर से उड़ना चालू कर देता है। कुछ ऐसी हालत हम आत्मा रूपी पंछियों की है। हमने किसी न किसी डाली को पकड़ के रखा है, या तो अपने देह की डाली, दूसरा दूसरे के देह की डाली, तीसरा पदार्थों की डाली। कितनी सारी डालियां हैं, ये डालियां ही हमको उड़ने नहीं देती। तो अगर उड़ता पंछी बनना है तो डाली को छोड़ना पड़ेगा। यही आध्यात्मिकता है, यही स्पिरिचुअलिटी है। जब भी मैं सेशन लेता हूँ तो बहुत लोग मुझे ये प्रश्न पूछते हैं कि आध्यात्मिकता किसे कहेंगे, और मेरा स्पष्ट जवाब होता है, क्योंकि कई लोग ब्रह्मा कुमारी से डरते हैं कि इनके पास गए तो क्या-क्या छोड़ना पड़ेगा, डर रहता है इनको, क्योंकि हम गृहस्थी में हमारे बाल बच्चे हैं, नौकरी धंधा है। तो हम उनको यही बताते हैं कि आध्यात्मिकता माना घर बार छोड़ना नहीं। जैसे आज की मुरली में भी बाबा ने कहा है कि वो हद के सन्यासी होते हैं, वो घर बार छोड़ देते हैं, लेकिन हमको घर बार छोड़ना नहीं है, हमको घर गृहस्थ में रहना है।
उनका है रजो प्रधान संन्यास और हमारा है सतो प्रधान संन्यास, बेहद का संन्यास है। तो बाबा ने हमेशा कहा है कि घर बार छोड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तो हम इसकी व्याख्या इस तरह से बताते हैं कि स्पिरिचुअलिटी माना आर्ट ऑफ लेटिंग गो। घर बार को नहीं छोड़ना है, लेकिन जो हमारी पुराने आदतें हैं, पुराने संस्कार है, जिसके वजह से हम दुखी है, उन पुरानी आदतें और संस्कारों को छोड़ना है। इसी को कहते हैं उड़ता पंछी बनना। बाबा ने फरिश्ते की व्याख्या बताई है। फरिश्ता माना कौन? तो जिसका पुरानी देह, देह के संबंध, देह के पदार्थ, व्यक्ति, वस्तु, वैभव, किसी से भी कोई रिश्ता नहीं है, वही सदा काल का फरिश्ता है, माना उड़ता पंछी है। तो चेक करेंगे आज के दिन कि मैंने किसको किसको अपना सहारा बना लिया है। क्या मैं डाली का पंछी हूँ या उड़ता पंछी हूँ? डाली का पंछी माना मैं योग में अनुभव नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे योग में एकाग्रता नहीं हो रही है, योग में परमात्मा के गुणों का अनुभव नहीं हो रहा है, इसका मतलब मैंने किसी न किसी डाली को पकड़ के रखा है। अगर मुझे सूक्ष्म वतन और परम धाम का अनुभव नहीं होता है, इसका मतलब मेरी अभी भी पुरानी दुनिया और पुरानी दुनिया के व्यक्ति और वस्तुओं में बुद्धि जा रही है। जब यहाँ जा रही है इसलिए तो ऊपर नहीं जा रही है। तो आध्यात्मिकता माना, उड़ता पंछी माना, आर्ट ऑफ लेटिंग गो, जिसको भी हमने पकड़ के रखा है बातों को, उनको पूरी तरह से छोड़ देना, लेट गो करना। और यही लोग कर नहीं पाते हैं। बहुत वंडर बात, वंडरफुल बात है। किसी ने मुझे कहा कि मुझे पता है ये चीज़ गलत है, जैसे गुस्सा करना गलत है, बहुत लोगों को पता होता है, लेकिन वो गुस्सा करना छोड़ नहीं पाते हैं। कारण क्या है? पता है कि ये गलत है, नहीं करना चाहिए, फिर भी वही करते हैं। तो मैंने जवाब दिया कि आप उसे छोड़ दो, लेकिन कहते छूटता ही नहीं है। मैंने कहा कि अगर आपने अपने हाथ में जलते हुए कोयले को पकड़ के रखा है तो आप क्या करोगे? बोला जैसे ही जलता हुआ कोयला है तो हम तुरंत छोड़ देंगे। मैंने कहा ये सभी पुरानी आदतें ये हम इसलिए नहीं छोड़ पा रहे क्योंकि मुझे रियलाइजेशन ही नहीं है कि मैंने जलते हुए कोयले को पकड़ा है।
तो कहते हैं कि गुलामी में भी इंसान मालिक होता है। जो कहते हैं कि हम चाहते नहीं है फिर भी हो जाता है, ये अपने को ठगी करना है। आप नहीं चाहते तो कौन करता है? एक्चुअली आप चाहते हो इसलिए तो आप करते हो। अगर आप नहीं चाहोगे तो आप नहीं करोगे। सूक्ष्म में कहीं ना कहीं वो चाह रहती है, भोग भोगने की कामना रहती है, जिसको वासना कहा गया है। इसीलिए उड़ता पंछी बन नहीं पाते हैं। तो बाबा ने आज कहा कि कर्म के इस कल्प वृक्ष की डाली पर आएंगे कब? उड़ता पंछी बेहद के समर्थ स्वरूप से कर्म किया और उड़ा। बहुत अच्छा शब्द है। दिन भर में काम करते समय अपने आप को याद दिलाओ, कर्म किया उड़ा, कर्म किया उड़ा, कहीं पर भी फंसना नहीं है, डाली के पंछी बनना ही नहीं है। तो ऐसे <laughs> उड़ता पंछी होंगे तो सदा स्वतंत्र होंगे। विशेष तीसरा शब्द आज के मुरली में, लक्ष्य सोप से आत्मा रूपी मैले कपड़े को साफ करो। कितना सुंदर है। आपके आंखों के सामने चित्र आ रहा है कि कपड़े को साबुन से साफ कर रहे हैं। यहाँ पे बाबा कह रहा है कौन सा साबु? तो लक्ष्य रूपी साबु। आजकल के मनुष्य लक्ष्यहीन जीवन जी रहे, खाओ पियो मौज करो, क्यों जी रहे पता नहीं है। और बाबा कहते हैं लक्ष्य रूपी सोप, वो लौकिक दुनिया में लक्स सोप आता है, लक्स, और बाबा का शब्द है लक्ष्य। लक्ष्य अगर जीवन में है तो लक्षण धारण हो जाते हैं। शिव भगवान वाच, अपने आप से पूछो मेरा लक्ष्य क्या है। अगर हमारा लक्ष्य है संपूर्ण पवित्रता को धारण करना, तो अपने आप पवित्रता के मैनर्स धारण होंगे और दूसरों को भी कराएंगे। अगर लक्ष्य ही नहीं है तो कैसे कपड़े स्वच्छ होंगे? लक्ष्य होना चाहिए। मैं देखता हूँ कई लोगों का अपने कपड़ों में बहुत बुद्धि जाती है, वो कपड़े की प्रेस किया हुआ घड़ी भी बिगड़ने नहीं देते हैं। कितनी अच्छी बात है। इसी को अगर हम सूक्ष्म में लेके आए, जैसे वो बैठते समय चेक करते कहाँ कपड़े पे दाग न लग जाए, कहीं पर भी हाथ लगाते समय पहले चेक करते हैं कि इधर मिट्टी तो नहीं है, तो अपने स्थूल वस्त्रों को वो दाग से बचाने की कोशिश करते हैं।
थोड़ा सूक्ष्म में चले जाए कि आत्मा के ऊपर भी दाग लगने के चांसेस है। दाग कई प्रकार से लगते हैं, बड़े दाग तो सभी समझ में आते हैं, विकार में जाते हैं, लेकिन सूक्ष्म दाग हम दो तीन दिन से देख रहे हैं। किसी का अवगुण देखा, अवगुण देखने के बाद चित्त में रखा और उसके बाद उसका वर्णन किया तो पूरा दाग लग गया। तो हमको किसी का भी अवगुण देखना नहीं है ताकि हमारे ऊपर दाग नहीं लगे, क्योंकि स्वयं भगवान जादूगरी करने आया है। ईश्वर की जादूगरी है नरकवासी से स्वर्गवासी बनाना, और ये जादूगरी केवल शिव बाबा ही कर सकते हैं कि आत्माओं को पतित से पावन बनाना, पुराना तन मन धन पूरा ईश्वरीय सेवा में इंश्योर कर देना, इतना इंश्योर कर देना कि भगवान हमें 21 जन्मों के लिए नया तन दे। तो ये जादूगरी चल रही है आज के पूरे दिन भर में। हम यही अभ्यास करेंगे कि भले मेरे सिर के ऊपर पापों का बोझा है, अजामिल जैसे पाप आत्मा बन चुकी हूँ जो आज बाबी ने, बाबा ने कहा, फिर भी बाप की याद से हंड्रेड परसेंट श्रीमत पर चलकर निश्चय बुद्धि बनकर अपने सिर के ऊपर जो पापों का बोझा है उसको भस्म कर सकते हैं, भस्म कर सकते हैं और करके ही रहेंगे। जो बाबा रोज आजकल मुरली में कह रहा है कि करके ही रखना है। आठ घंटे के बाद आज फिर से मुरली में आई है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप सोचो, दो सुबह का एक डेढ़ घंटा इतना पावरफुल होता है, अगर आप आठ घंटा योग का चार्ट रखेंगे तो आपकी अवस्था कितनी पावरफुल होगी। तो बाबा ने कहा ऐसे सुखदाता बाप को कोई जानते नहीं, अगर जाने तो प्रॉपर्टी को भी जान जाए। अपने ऊपर बड़ी बड़ी अथॉरिटी करते हैं, लेकिन बाप जैसी गारंटी कोई दे नहीं सकता। वो सिर्फ अपने ऊपर टाइटल रखते हैं और बाप हमसे गारंटी करते हैं कि बच्चे तुम 21 जन्मों के लिए राजाई का वर्षा पालोगे। तो अगर हम 21 जन्मों के लिए राजाई का वर्षा पाना चाहते हैं तो अनुभव की अथॉरिटी बने, माया के सूक्ष्म रूपों को पहचाने, लक्ष्य रूपी सोप से आत्मा रूपी वस्त्र को साफ स्वच्छ कर दे और हद की दीवारों को पार कर मंजिल के समीप पहुंचने वाले उड़ता पंछी बने। अच्छा, ओम शांति।